दोस्तों, अगर यदि आप अपने mponline पोर्टल का यूज़र आईडी या फिर पासवर्ड भूल चुके हैं या फिर आप अगर यूज़र आईडी पासवर्ड डालकर mponline पोर्टल लॉगिन कर रहे हैं तब आपको इनकरेक्ट शो हो रहा है, ऐसी कंडीशन में आप mponline पोर्टल का यूज़र आईडी और पासवर्ड दोबारा से कैसे बना सकते हैं या फिर कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप mponline पोर्टल को दोबारा से लॉगिन करके आप अपना सभी कार्य कर पाएंगे। तो बने रहिए वीडियो में, शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो पूरा जरूर देखिए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं digital samadhan यूट्यूब चैनल। इसी प्रकार की ढेर सारी जानकारी मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। सरकारी योजना और ऑनलाइन से संबंधित सभी जानकारी के बारे में मैं आपको जानकारी इस चैनल पर देता रहता हूँ। चैनल पर पहली बार हूँ तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर क्लिक कर दें। तो बिना देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
देखिए, अगर यदि आप अपने mponline पोर्टल को यहाँ से लॉगिन करने की कोशिश करते हैं, आप यूज़र आईडी पासवर्ड भी सही दर्ज कर रहे हैं, उसके बावजूद भी आपको यहाँ पर इनकरेक्ट यूज़र आईडी पासवर्ड लिखा हुआ आ रहा है, पहले तो आप फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर सकते हैं। तो आपके ईमेल पर एक लिंक पहुंचाया जाएगा और मोबाइल पर एक सिक्योरिटी कोड पहुंचाया जाएगा। तो उस लिंक पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको वही कोड दर्ज करने के लिए कहा जाएगा जो आपके मोबाइल पर आपको प्राप्त हुआ है। कोड दर्ज करने के बाद सबमिट करेंगे, नया पासवर्ड आपको बनाने को कहा जाएगा, आप अपना नया पासवर्ड बना लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर आकर mponline लॉगिन करेंगे, दोबारा से आप प्रयास करेंगे और अगर यदि लॉगिन हो जाता है तो अच्छी बात है, और अगर यदि फिर भी इनकरेक्ट यूजर आईडी या पासवर्ड आपको शो हो रहा है तो इसके लिए आपको mponline के इस यूआरएल पर आ जाना है, help desk dot M P online dot G O V dot in. इसका लिंक भी मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। यहाँ पर आपको mponline ऑपरेटर का नाम दर्ज करना है और जो भी मोबाइल नंबर दर्ज है mponline से उस मोबाइल नंबर को दर्ज करना है। ईमेल आईडी आपको दर्ज करनी है जो कि mponline से आपने लिंक की हुई है, यानी कि रजिस्ट्रेशन के वक्त जो ईमेल आईडी आपने दी हुई थी। शिकायत की भाषा का लैंग्वेज आपको यहाँ पर चयन कर लेना है। अब क्या आपके पास में कियोस्क या फिर नागरिक आईडी है तो यहाँ पर हम कियोस्क का चयन कर लेते हैं। संदर्भ में आप यहाँ पर कियोस्क आईडी अपनी दर्ज कर देंगे। कियोस्क आईडी आपकी के से स्टार्ट होती है। अगर यदि आपको याद नहीं है तो इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियोस बना चुका है कि आप अपनी कियोस्क आईडी कैसे फाइंड करेंगे। अगर नहीं देखा है वीडियोस तो ऊपर आई बटन और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी उसका लिंक मिल जाएगा। अगर यदि आपको आपकी कियोस्क आईडी पता है जो कि के से स्टार्ट होती है तो आपको उस कियोस्क आईडी को यहाँ पर दर्ज कर देना है। इसके अलावा अगर यदि आपने कोई भी इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह जमा किया है तो वहां पर भी आपको सबसे ऊपर आपको आपके पेमेंट रिसिप्ट पर ऊपर कियोस्क आईडी आपको देखने के लिए मिल जाती है, तो वहां से भी आप अपनी कियोस्क आईडी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपकी कियोस्क आईडी वेरीफाई की जा रही है। अब यहाँ पर आपका बॉक्स ग्रीन हो जाएगा, इसका मतलब आपकी कियोस्क आईडी वेरीफाई कर ली गई है। शिकायत की जानकारी के लिए आपको यहाँ पर काफी सारे विकल्प नजर आ जाएंगे। जिस प्रकार की भी आपको प्रॉब्लम हो रही है उसी से रिलेटेड विकल्प को आपको यहाँ पर चयन कर लेना है। मुझे प्रॉब्लम हो रही है कियोस्क लॉगिन की, तो मैं यहाँ पर कियोस्क ऑपरेशन आफ्टर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करूंगा। और अगर यदि आपने नए mp online पोर्टल के लिए रजिस्ट्रेशन किया है और आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप कियोस्क रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। लेकिन मैंने पहले से ही यूजर आईडी पासवर्ड प्राप्त कर लिया है और काम करने के बाद अब वह लॉगिन नहीं हो रहा है, तो मैं यहाँ पर कियोस्क ऑपरेशन आफ्टर रजिस्ट्रेशन इस पर क्लिक करूंगा। किस प्रकार की मुझे प्रॉब्लम हो रही है, login ID and password related, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। शिकायत कंप्लेंट टाइप का आपको क्लिक करना है और यहाँ पर टेक्निकल या पेमेंट फील्ड जो भी प्रॉब्लम है आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है। मेरा प्रॉब्लम है लॉगिन इशू, तो मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पर अपनी लैंग्वेज में आप टाइप कर सकते हैं या फिर गूगल ट्रांसलेट का इस्तेमाल करके हिंदी में टाइप करके अपनी प्रॉब्लम को यहाँ पर दिखा सकते हैं। और आप यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट भी अटैच कर देंगे जिसका साइज 200 केबी होना चाहिए। जब भी आप यहाँ पर लॉगिन करते हैं और जो भी आपको मैसेज आ रहा है उसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और यहाँ पर उसे अपलोड कर देना है। उसके बाद इस बॉक्स में टिक करने के बाद इस कैप्चर कोड को यहाँ पर इस बॉक्स में फिल करना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी पहुंचाया गया है, ओके पर क्लिक करेंगे। ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। ओटीपी प्राप्त नहीं हुआ है तो रिसेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे और साथ ही इस कैप्चर कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे, ओटीपी दर्ज करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। अब आपकी कंप्लेंट दर्ज कर ली गई है और आपके मोबाइल नंबर पर भी आपको टिकट नंबर प्राप्त हो जाएगा और उसी टिकट की मदद से आप इसका स्टेटस भी चेक कर पाएंगे। टिकट स्टेटस चेक करने के लिए आप यहाँ पर help desk dot M P online dot G O V dot in पर आ जाएंगे। आपको पहले यहाँ पर नया लॉगिन बनाना होगा। नया लॉगिन बनाने के लिए आप नए लॉगिन बनाए पर क्लिक करेंगे। आपका मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे, इस कैप्चर कोड को फिल करके जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। मोबाइल पर ओटीपी प्राप्त होगा, ओटीपी दर्ज करेंगे, ओटीपी सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर अपने mp online की कोई भी शिकायत वगैरह दर्ज कर सकते हैं और उसका स्टेटस भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। आपने जो भी शिकायत दर्ज करी है, अब आप यहाँ पर लॉगिन करने के बाद यहाँ से भी आप अपना शिकायत डायरेक्ट ही दर्ज कर पाएंगे, जो कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था शिकायत दर्ज करने की विधि। तो आप यहाँ पर अगर यदि अपना लॉगिन आईडी बना लेते हैं तो यहाँ से भी आप अपनी mp online की कोई भी शिकायत को दर्ज कर पाएंगे। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले एडिट प्रोफाइल पर आकर आपकी प्रोफाइल सेट कर लेनी है, जैसे कि आपका यहाँ पर फोटो 200 केबी के अंदर का अपलोड कर देना है। प्रथम नाम और उपनाम अगर यदि कोई है तो यहाँ दर्ज कर देंगे। ईमेल आईडी यहाँ पर रजिस्टर करके सहजे पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पासवर्ड बदलने पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से अपना नया पासवर्ड बना लेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक पासवर्ड प्राप्त हुआ होगा, उस पासवर्ड को यहाँ दर्ज करके नया पासवर्ड बना के सहजे पर क्लिक कर लेंगे। स्टेटस चेक करने के लिए आप यहाँ पर help desk dot M P online dot G O V dot in पर आ जाएंगे। स्थिति देखने के लिए आप शिकायत की स्थिति देखें पर क्लिक करेंगे। अब आपको अपना यूजर नेम या मोबाइल नंबर यहाँ दर्ज करना है और पासवर्ड दर्ज करना है। इस कैप्चर कोड को फिल करके लॉगिन पर क्लिक करना है।
यहाँ से आप अपना स्टेटस चेक कर पाएंगे जो भी आपने कंप्लेंट दर्ज की है, और बहुत ही जल्द आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर आपको एक लिंक पहुंचाया जाएगा जहां पर आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप mp online पोर्टल का यूज़र आईडी और पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं।
होप की जानकारी पसंद आई होगी। इसी प्रकार की और भी अन्य जानकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें और फॉलो जरूर करें। मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं अगली किसी वीडियोस में। जय हिंद, वंदे मातरम।